Hello friends, welcome again to my channel. आज हम फिर से आए हैं आपके साथ एक नई रेसिपी के साथ। और ठंडक में गरम गरम पराठे हों और वो भी भरे हुए तो क्या कहने, मज़ा आ जाता है। और शायद सभी को ही, मुझे लगता है कि सभी को ही चाहिए सुबह सुबह गर्मा गर्म पराठे और चाय। और ये नाश्ते में मिल जाए तो दिन बन जाता है। तो रोज़ आलू के पराठे बनाते हैं, गोभी के पराठे बनाते हैं और बहुत तरीके के हम पराठे बनाते हैं, दाल के पराठे बनाते हैं। तो आज हम बनाएंगे एक नए तरीके के पराठे, वो भी बथुआ के पराठे। तो ये कैसे बनाएंगे, क्या-क्या डालेंगे, आप पूरी वीडियो को ज़रूर देखना, अंत तक फॉलो करना और देखना, बहुत ही स्वादिष्ट पराठे आपके भी बनेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने लिया है बथुई, ये छोटी पत्ती वाली बथुई है और इसको हमने दो तीन पानी से धुल कर साफ़ कर कर रख लिया था और इसको हमने थोड़ा काट भी दिया है। और ये कटे हुए आलू, तो जितना बथुई लें उससे थोड़ा कम ही आलू लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में करेंगे तेल को गरम और इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच भर कर जीरा, थोड़ी सी हींग डाल दें यदि आपको अच्छी लगती हो तो। और इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इन सबको अच्छे से भून लेंगे। बिल्कुल मिर्च क्रिस्पी हो जाए तब हम इसमें डालेंगे अपने कटे हुए आलू। अभी हमने इसमें और मसाले नहीं डाले हैं और इन आलूओं को पहले हम मसाले में मिक्स कर देंगे, मतलब तेल और हरी मिर्च जीरे में। और इसमें डालेंगे अपनी कटी हुई बथुई। तो बथुई आप ध्यान रखें कि कटी हुई डालें तो जो बड़ी-बड़ी कभी-कभी मोटी डंडियाँ होती हैं वो भी कट जाएंगी और पत्तियाँ ही निकालें, डंडियों को पहले ही अलग कर दें। और इसमें डाल देंगे नमक और नमक और डाल के बथुई और आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसको हम ढक देंगे। अब देखिए नमक भी अच्छे से मिक्स हो गया है और इसको स्लो फ्लेम पे रख देंगे क्योंकि आजकल जो आलू आ रहे हैं उसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है। तो इसको गैस की फ्लेम को हम कर देंगे स्लो और इसको हम पकने देंगे। और पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे क्योंकि इसमें पानी ऑलरेडी पहले से ही निकलता रहता है। देखिए बथुई ने कितना सारा पानी निकाला है। और अब ये अधपके आलू हो गए हैं तो इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च। तो यहाँ पे हमने मिक्स कर दिया है लाल मिर्च को और थोड़ा सा धनिया पाउडर। और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है गरम मसाला हल्का सा। और आप गरम मसाला ऐसे पिसा हुआ ना डालें तो आप इसमें थोड़ी सी लौंग और थोड़ी सी इलायची को कूट के डाल देंगे, तब भी आपको टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। तो अब इसको हमको है भूनना। सब्जी पक चुकी है तो थोड़ी देर अभी हमने और ढक दिया है इसको। और जब इसका थोड़ा सा पानी रह गया वो भी जल जाएगा। तो देखिए अब इसको हम अच्छे से भून डालेंगे।
और गैस की फ्लेम को तेज़ कर देंगे जिससे जल्दी भुन जाए और खूब देर तक इसको हम भूनेंगे, क्योंकि जो नमी होगी और पानी होगी वो भी ख़त्म हो जाएगा।
तो बराबर इसको हम चलाते रहेंगे और भूनते रहेंगे। अब देखिए पानी लगभग हो गया है ख़त्म और इसी में आलू को हम थोड़ा मैश करते रहेंगे जिससे अच्छे से ये मैश हो जाए। बहुत तरीके के आलू के पराठे बनाए होंगे, लेकिन ये आलू और बथुई का पराठा जब आप बनाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत ही ये स्वादिष्ट पराठे लगते हैं खाने में। आप जितनी ज़्यादा बथुई डालेंगे उतना ज़्यादा ये खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। बहुत तरीके से बथुई के भी पराठे बनते हैं।
आप सब लोग किस तरीके से बनाते हैं कमेंट्स बॉक्स में आप हमें बता सकते हैं। ये पराठा बन के जब तैयार होगा तो आप इसके साथ चटनी लगा सकते हैं, टमाटर की चटनी, लहसुन की चटनी, अचार और दही। बहुत ही स्वादिष्ट पराठा लगता है। तो गैस की फ्लेम को हमने कर दिया है बंद और देखिए लगभग चलाते हुए ही ये लगभग आलू इसका मैश हो गया है, लेकिन इसको अब हम दोबारा से अच्छे से मैशर से मैश कर देंगे तो ये बहुत बढ़िया सा और मैश हो जाएगा और आलू और बथुई आपस में बहुत बढ़िया सा मिक्स हो जाएंगे। लेकिन ध्यान रहे कि गरम-गरम भरते को ही हम मैश करेंगे आलू और बथुई को, जिससे कि ये रेसा रेसा मिल जाए। जो नया आलू होता है यदि उसको ठंडा करने के बाद आप इसको मैश करेंगे तो उसमें थोड़ी सी नमी आ जाती है और थोड़ा सा आलू का जो भरता होता है वो भरने में जो बहुत ही मुश्किल हो जाती है। इसलिए जब भी भरता बनाएं तो गरम-गरम ही आलू को फोड़ लें, जिससे भरता आपका बहुत ही बढ़िया बनेगा। अब देखिए बथुई और आलू एक में अच्छे से मिक्स हो गया है। तो हम क्या करेंगे कि इसको अभी सबसे पहले ठंडा करेंगे। यदि आपको परफेक्ट पराठे बनाने हैं तो आप भरते को हमेशा पहले अच्छे से ठंडा कर लें। तो यहाँ पे आटे का डो हमने लगा के रखा था, देखिए कितना सॉफ्ट आटा है, बिल्कुल बहुत ही नरम आटा बनाएंगे उतना ही बढ़िया आपका पराठा बनेगा। तो यदि पराठा बढ़िया बनाना है तो आटे के डो को बहुत ही ज़्यादा नरम बनाइए और बिल्कुल सॉफ्ट डो बनाएंगे तो पराठा बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो इस तरह से हम आटे को बेल लेंगे और देखिए ये भरता बिल्कुल ठंडा हो गया है और इसकी बना ली है हमने बॉल और इसको हम रखेंगे अब बीच में और चारों तरफ से इसको हम कर देंगे बंद। बहुत लोगों के पराठे अक्सर फट जाते हैं तो और बनते नहीं हैं उनके पराठे, तो वो इसलिए नहीं बनते हैं कि आपने आलू का भरता बनाया और गरम-गरम भर देंगे आप तो वो आलू का पराठा ज़रूर फटेगा। और दूसरी बात कि आटे का डो हमेशा सॉफ्ट ही लगाना चाहिए। जब भी आप कोई भी पराठा बनाएं, ये पराठा बनाएं या कोई और पराठा बनाएं, तो आप सॉफ्ट डो लगाएंगे तो आपका आलू का पराठा कभी भी फटेगा नहीं। अब देखिए हमने पूरा पराठा बेल लिया है।
और बहुत ही बढ़िया ये बिल गया और कहीं से भी फटा नहीं है। तो तावे को गरम कर लिया है और इस पर हम डाल देंगे अपना पराठा। और जब तक ये पक रहा है एक तरफ, तब तक हम फटाफट दूसरा पराठा भी अपना बना लेंगे। तो वही स्टेप फॉलो करना है। इसी तरह से हम बेलेंगे पहले छोटी सी पूड़ी और इस पर हम रख देंगे अपना एक दूसरा बॉल और इसको हम चारों तरफ से फोल्ड कर देंगे। और देखिए पराठा एक तरफ हल्का हल्का पक गया है, हमने पलट दिया है। तो अब इस पे हम लगाएंगे अच्छे से घी। आप चाहें तो इस पे घी के सिवा तेल भी लगा सकते हैं। हर तरीके से पराठा बहुत अच्छा बनता है। और दूसरी तरफ भी देखिए पक गया है और बढ़िया से इसमें भी घी लगाएंगे। और देखिए कैसा फूल रहा है पराठा, जबकि इसमें अच्छे से भरता भी भरा हुआ है और बहुत ही बढ़िया फटाफट फूल रहा है, कहीं से भी ये पराठा फटा नहीं है। तो आप भी इसी तरीके से अपने पराठों को बनाइए और आपके पराठे भी बिल्कुल भी नहीं फटेंगे, बहुत ही लाजवाब पराठे तैयार होंगे। तो किस किस ने आलू और बथुई के पराठे बनाए हैं और कैसे बनाए हैं तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। और आप भी इस तरीके से वीडियो को देखकर मेरी तरीके से भी एक बार ज़रूर बनाना अपना आलू का पराठा। तो पहला वाला मेरा बन गया है और दूसरा वाला बेल के हमने इस पर डाल दिया है। और सेम इसी तरीके से हम ये पराठे को भी सेकेंगे। देखिए दूसरा पराठा भी बहुत अच्छे से फूला हुआ है। और इसी तरीके से हम अपने बना लेंगे सारे पराठे। इन पराठों को आप टिफ़िन में रख सकते हैं और मेहमानों को खिला सकते हैं। और सुबह के नाश्ते में तो ये पराठे बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में, जिसमें टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता है कि हमको बहुत देर तक कुछ करना है। जितनी देर में आप नाश्ते की तैयारी और करेंगे उतनी देर में पराठे की तैयारी भी हो जाएगी। और इसी तरीके से हम सारे पराठों को बना के बेल के रख लेंगे और सेकते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो यदि अच्छी लगती है या अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो आप जब यदि मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो मेरी सारी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचेंगी।
तो मेरे पराठे हो गए गरम गरम तैयार और सुबह का नाश्ता मेरा है तैयार। मेरे बच्चों को ये पराठे बहुत पसंद हैं और बहुत ही बढ़िया पराठे बने हैं। देखिए हम आपको खोल के दिखाते हैं। देखिए इसकी एक अभी गर्म बहुत है पराठा, इसलिए छूने में थोड़ा वो रह रहा है। और ये देखिए अंदर तक इसकी पूरी लेयर कैसे भरी हुई है अंदर तक। और इसको हमने सर्व किया है हरी मिर्च और लहसुन के अचार के साथ। तो एंजॉय करिए आप सभी को। जय श्री कृष्णा।